नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Western Sahara dispute के बारे में डिस्कस करेंगे। रिसेंटली आपने सुना होगा अल्जीरिया स्पेन के साथ अपनी 20 साल पुरानी ट्रीटी सस्पेंड करने के बारे में एक अनाउंसमेंट किया। तो ऐसा क्या हुआ अल्जीरिया और स्पेन के बीच में, ये समझने के लिए पूरा Western Sahara डिस्प्यूट समझना जरूरी है दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। वैसे दोस्तों 2002 में स्पेन और अल्जीरिया के बीच में वो डील साइन हुआ था, जिसके थ्रू वो political, economical, financial, educational and defence issue में कोऑपरेशन इंश्योर किया था। अब जाके वो डील ब्रेक होने वाला। सबसे पहले Western Sahara रीजन के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। Western Sahara एक vast sparsely populated desert region है नॉर्थ वेस्ट अफ्रीका में। टोटल एरिया 2.5 लाख स्क्वायर किलोमीटर है। ये मैप देखिए दोस्तों, ये नॉर्थ वेस्ट अफ्रीका का मैप है। इधर आपको दिख रहा है दोस्तों वेस्टर्न अफ्रीका रीजन। जैसे कि आप इस मैप में देख सकते हो, वेस्टर्न अफ्रीका का नॉर्थर्न पार्ट मोरक्को है, नॉर्थ ईस्ट में थोड़ा सा पार्ट इधर अल्जीरिया से मिलता है एंड बाकी पूरा मॉरिटानिया के साथ है। और वेस्टर्न साइड पूरा आप देख ही सकते हो अटलांटिक ओशन। वैसे Western Sahara region mineral rich है दोस्तों, फॉस्फेट्स की अवेलेबिलिटी है और भी मिनरल्स की अवेलेबिलिटी है और एक प्रोडक्टिव फिशिंग इंडस्ट्री भी है दोस्तों अटलांटिक कोस्ट में। टोटल पॉपुलेशन है दोस्तों अंडर 6 लाख और ये फॉर्मर स्पेनिश कॉलोनी है। और इधर एक नोमैडिक इंडिजिनियस ट्राइब भी रहते हैं दोस्तों, जिनका नाम है सहरावी ट्राइब। मेन लैंग्वेज है हजनिया अरबिक। नाउ काफी डिकेड से मोरक्को Western Sahara का कंट्रोल क्लेम करता है, पर Western Sahara रीजन में जो सहरावी ट्राइब्स है वो अपना इंडिपेंडेंट टेरिटरी चाहते हैं। Now Western Sahara region को लेकर डिस्प्यूट एक्चुअली कब शुरू हुआ? 1884 में स्पेन Western Sahara रीजन का कॉलोनाइजेशन शुरू किया और मिड 1900 तक पूरा Western Sahara रीजन एक स्पेनिश प्रोविंस बन गया कॉल्ड स्पेनिश सहारा। स्पेन ने क्या किया, Western Sahara का दो main regions basically Rio de Oro and Saguia el Hamra को यूनाइट करके एक ही प्रोविंस बना दिया। फिर 1957 में जब मोरक्को एक इंडिपेंडेंट कंट्री बना, तब वो Western Sahara रीजन के ऊपर क्लेम करना शुरू किया। मोरक्को का तब के रूलर किंग मोहम्मद फाइव ये क्लेम किया, ये जो Western Sahara रीजन है ये मोरक्कन किंगडम का पार्ट था एक टाइम पर, इसलिए Western Sahara रीजन मोरक्को को मिलना चाहिए। 1960 तक नेबरिंग कंट्री मॉरिटानिया भी Western Sahara रीजन के ऊपर क्लेम करना शुरू किया। फिर 1970s तक स्पेन के ऊपर प्रेशर आया अपने अफ्रीकन कॉलोनीज वेकेट करने का। तो जैसे स्पेन वेकेट करना शुरू किया, सहरावी इंसर्जेंसी शुरू हुआ Western Sahara में। मैंने आपको पहले ही बोला था ना, Western Sahara रीजन में जो नोमैडिक ट्राइब्स है सहरावी, उन्हें तो अपना इंडिपेंडेंट टेरिटरी चाहिए था। तो सहरावा ट्राइब की जो इंसर्जेंसी लीड किया था एक politico military group called the Polisario front. ये 1973 में फाउंड हुआ था with the help of Libya and Algeria. ये आप ध्यान दीजिएगा, आप Western Sahara रीजन के अंदर जो इंसर्जेंसी शुरू हुआ उसे लीड किया था Polisario front, जिसको सपोर्ट था लीबिया एंड अल्जीरिया का। अब आप पूछोगे लीबिया एंड अल्जीरिया कहां से आया? देखिए लीबिया एंड अल्जीरिया का हिस्टोरिक टाइज था इन ट्राइब्स के साथ, इसलिए वो इन ट्राइब्स को हेल्प करने के लिए पहुंचा। वैसे Western Sahara रीजन का नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में थोड़ा सा बॉर्डर अल्जीरिया के साथ मिलता भी है, ये मैंने आपको मैप में दिखाया था। वैसे Polisario front को Popular Front for the Liberation of Saguia el Hamra and Rio de Oro भी बोलते हैं दोस्तों। Saguia el Hamra and Rio de Oro के बारे में मैंने आपको पहले ही बोला था, ये दोनों Western Sahara रीजन के दो मेन प्रोविंसेस है। तो Polisario front स्पेनिश कॉलोनिस्ट के अगेंस्ट गेरिला वार शुरू किया। फाइनली 1975 तक स्पेन कंप्लीटली विड्रॉ हुआ Western Sahara से। वैसे स्पेन का फॉर्मल एग्जिट हुआ फरवरी 28, 1976 को। इसे एक दिन पहले Polisario front ने क्या किया, Western Sahara को as the Sahrawi Arab Democratic Republic या फिर SADR करके डिक्लेयर किया। पर देखिए SADR को अभी तक वेस्टर्न कंट्रीज ने रिकॉग्नाइज नहीं किया है एज ए सेपरेट कंट्री, पर 70 कंट्रीज ऑलरेडी SADR को as a separate country recognise किया है and already SADR African Union का एक मेंबर भी है। तो जैसे SADR का डिक्लेरेशन हुआ, मोरक्को एंड मॉरिटानिया चुप नहीं बैठे, वो अपने ट्रूप्स भेजे Western Sahara रीजन में अपने क्लेम्स को और असर्ट करने के लिए। तो Polisario front को अल्जीरिया एंड लीबिया का बैकिंग था, ये मैंने आपको पहले ही बताया। तो अल्जीरिया ने इन्हें डिप्लोमेटिक एंड मिलिट्री सपोर्ट दिया और Polisario front अपना गेरिला रेसिस्टेंस चालू रखा और ये डिमांड किया मोरक्को एंड मॉरिटानिया भी उधर से विड्रॉ करना चाहिए। अब दोस्तों इस डिस्प्यूट पर यूनाइटेड नेशंस का इंटरवेंशन शुरू हो जाता है। 1975 में United Nations General Assembly International Court of Justice को बोला, ये डिसाइड कीजिए मोरक्को एंड मॉरिटानिया का जो क्लेम है क्या वो सही है Western Sahara रीजन के ऊपर। फिर कोर्ट ने यह रूल किया मोरक्को और मॉरिटानिया का क्लेम ठीक नहीं है। At the same time court ने यह भी बोला Western Sahara रीजन में कुछ ट्राइब्स एक टाइम पर मोरक्को सुल्तान की तरफ लॉयल थे। कोर्ट ने यह भी बोला वेस्टर्न सहारन रीजन का प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन सही है, मतलब एज ए सेपरेट कंट्री वो रह सकता है। और यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली एक रेसोल्यूशन भी पास किया था 1541 रेसोल्यूशन। ये बेसिकली Western Sahara रीजन का डीकोलोनाइजेशन से रिलेटेड था, तो इससे भी मान लिया और ये भी मान लिया Western Sahara region as a separate country रह सकता है। पर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का ruling Moroccan king Hassan second ने माना नहीं। उन्होंने अपने ट्रूप्स और थाउजेंड्स ऑफ मोरक्कन्स को भेजे Western Sahara की तरफ, जिसे वो कहा ग्रीन मार्च।
तो इससे शुरू हुआ दोस्तों the long 16 year war between Polisario and the two occupying countries. Basically Polisario, Mauritania and Morocco के बीच में 16 ईयर लॉन्ग वार शुरू हुआ। पर मॉरिटानिया Polisario के साथ एक पीस ट्रीटी साइन किया 1979 में और Western Sahara रीजन से विड्रॉ भी किए। फिर यूनाइटेड नेशंस ने इंटरवेन किया बेसिकली Polisario और मोरक्को के बीच में जो वार चल रहा था, और सीज फायर मैंडेट किया 1991 में। और यूनाइटेड नेशंस ने यह प्रोमिस भी किया एक इंडिपेंडेंस रेफरेंडम होगा Western Sahara रीजन में, और सहराविस ये डिटरमिन कर सकता है क्या वो इंडिपेंडेंट टेरिटरी रहना चाहता है या फिर पार्ट ऑफ मोरक्को रहना चाहते हैं। पर देखिए दोस्तों, ये रेफरेंडम अभी तक हो नहीं पाया, क्योंकि सबसे बड़ा इश्यू ये था कौन-कौन वोट करेंगे रेफरेंडम में, ये डिसाइड नहीं कर पाया। फिर 1991 तक मोरक्को धीरे-धीरे Western Sahara रीजन का 85% तक कंट्रोल में लाया। Presently SADR Western Sahara region का ईस्टर्न फ्लैंक से ऑपरेट कर रहा है दोस्तों, और अल्जीरियन बॉर्डर में टिंडोफ रीजन में कई सारे रेफ्यूजी कैंप्स भी है, उधर से भी ऑपरेट कर रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये Western Sahara का मैप है। इधर आपको दिख रहा है वो ईस्टर्न फ्लैंक जहां से SADR आजकल ऑपरेट कर रहा है, और इधर अल्जीरिया बॉर्डर में कई सारे रेफ्यूजी कैंप्स भी है। ठीक है, बाकी पूरा रीजन जो है मोरक्कन कंट्रोल में है। और मोरक्को ने क्या किया, उन्होंने एक ह्यूज सैंड वॉल कंस्ट्रक्ट किया जिसे द बर्म बोलते हैं। इसका कंस्ट्रक्शन 1981 में स्टार्ट किए थे, from the Atlantic coast of Western Sahara to the mountains of Morocco. ये वॉल बेसिकली मोरक्कन टेरिटरीज और Polisario front की टेरिटरीज को डिवाइड करता है। ये मैप देखिए दोस्तों, इधर आपको द बर्म दिख रहा है। ये जो रेड लाइन आपको दिख रहा है ना दोस्तों, अटलांटिक कोस्ट से लेके मोरक्को माउंटेन्स तक, तो ये पूरा एरिया जो है मोरक्कन कंट्रोल में है। ये जो छोटा सा एरिया है ये Polisario front या फिर SADR के कंट्रोल में है। वैसे दोस्तों मैंने आपको बोला था 1991 में एक यूएन मैंडेटेड सीज फायर डिक्लेयर हुआ था Polisario front एंड मोरक्को के बीच में। तब से एक यूएन पीस कीपिंग मिशन उधर डिप्लॉयड है दोस्तों। ये यूएन पीस कीपिंग मिशन का काम है उधर रेफरेंडम कंडक्ट कराना। रेफरेंडम के बारे में भी मैंने आपको पहले बोला था जो अभी तक हो नहीं पाया। तो ये यूएन पीस कीपिंग मिशन का नाम है United Nations Mission for the Referendum in Western Sahara या फिर मिनुर्जो। और बात यह है दोस्तों, अभी भी मिनुर्जो ट्रूप्स उधर डिप्लॉयड है। काफी कोशिश करने के बाद United Nations Polisario Front and Morocco को एक नेगोशिएटिंग टेबल में लेके आया 2007 में।
तो नेगोशिएटिंग टेबल में मोरक्को ने अपना डिमांड रखा। मोरक्को ने एक प्लान प्रपोज किया। उन्होंने बोला हम Western Sahara को लिमिटेड ऑटोनॉमी प्रोवाइड करेंगे। बेसिकली सहाराविस अपना गवर्नमेंट चला सकता है, पर मोरक्कन सोवरेनिटी को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। इसके अलावा मोरक्को Western Sahara रीजन का phosphate reserves, fisheries, defence and foreign affairs control करेंगे। ये प्लान Polisario front को अच्छा नहीं लगा, उन्होंने इन प्लान्स को रिजेक्ट किया। इवन अल्जीरिया भी मोरक्कन प्रपोजल को अपोज किया। अब देखिए दोस्तों, काफी सालों से सीज फायर मेंटेन हो रहा था, पर 2020 में मोरक्को एक अटैक किया। उसके बाद Polisario front भी ये थ्रेटन करने लग गया हम सीज फायर को वायलेट करेंगे, पर ये अभी तक हुआ नहीं है। एक इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों, इन रीजन्स में मोरक्को ट्रूप्स की तरफ से काफी ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस रिपोर्ट हुआ है। थाउजेंड्स ऑफ सहरावीज अभी भी रिफ्यूजी कैंप्स में रह रहे हैं दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों स्पेन की पॉलिसी शिफ्ट के बारे में, जिसकी वजह से अल्जीरिया के साथ उनके रिलेशंस खराब हुए। ध्यान से सुनिएगा। देखिए, स्पेन एंड मोरक्को के बीच में अच्छा खासा रिलेशंस चल रहा था, पर स्पेन ने रिसेंटली क्या किया, Polisario front का लीडर ब्राहिम खाली को स्पेन में एक हॉस्पिटल में एडमिट होने दिया कोविड नाइनटीन ट्रीटमेंट के लिए, जो मोरक्को ने ऑलरेडी मना किया था। तो स्पेन को प्रेशर में डालने के लिए मोरक्को ने क्या किया, बॉर्डर कंट्रोल्स रिड्यूस किया to the Spanish enclave of Ceuta, leading to an influx of about 10,000 migrants to the border. अब थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया होगा, मैं आपको मैप के साथ बता देता हूं। ये मोरक्को का मैप है। मोरक्को अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का नॉर्थ वेस्टर्न साइड में आता है। मोरक्को का जस्ट ऊपर है दोस्तों यूरोपियन कंट्री स्पेन। मोरक्को और स्पेन के बीच में है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, जिसे यूके कंट्रोल करता है। Strait of Gibraltar Mediterranean Sea and Atlantic Ocean को कनेक्ट भी करता है। अब आप ध्यान से देखिएगा दोस्तों, मोरक्को का नॉर्थ एंड टिप में है छोटा सा एक एरिया जो स्पेन की टेरिटरी है, ठीक है। इधर आपको जूम इन फोटो दिख रहा है, ये है दोस्तों ज्यूटा। नाउ पहले मोरक्को और स्पेन का रिलेशंस अच्छा था, तो स्पेन ने मोरक्को को बोल के रखा था ये जो इंटरनेशनल बॉर्डर है इधर आप अच्छा बॉर्डर रिस्ट्रिक्शंस लगाइए ताकि कोई भी माइग्रेंट्स स्पेन की ये जो टेरिटरी है उधर आ नहीं पाए। तो मोरक्को वो कर भी रहा था। अब जैसे स्पेन और मोरक्को के रिलेशंस खराब हुआ तो मोरक्को ने क्या किया, इधर के बॉर्डर रिस्ट्रिक्शंस को थोड़ा सा डीले, ढीला किया। इस वजह से क्या है, करीब 10,000 माइग्रेंट्स मोरक्को से स्पेन पहुंच। तो ये सब गोलमाल की वजह से स्पेन मोरक्को का 2007 प्लान को एंडोर्स किया, बेसिकली सपोर्ट किया। पहले तो सपोर्ट नहीं कर रहा था स्पेन, पर ये सब प्रॉब्लम की वजह से मोरक्को का 2007 प्लान को स्पेन एंडोर्स किया। क्या था मोरक्को का 2007 वाला प्लान? मैंने आपको बताया था ना कि Western Sahara रीजन को लिमिटेड ऑटोनॉमी प्रोवाइड करेंगे, और सहरावीस अपना गवर्नमेंट भी चला सकता है, पर मोरक्कन सोवरनिटी के अंडर होगा, जिसे सहरावीस ने रिजेक्ट भी किया था। पर अब ये प्लान को स्पेन सपोर्ट कर रहा है, जो अल्जीरिया को अच्छा नहीं लग रहा है। तो मैंने बोला स्पेन ने मोरक्कोस ऑटोनॉमी प्लान को एंडोर्स किया। इसके साथ साथ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका भी Moroccan sovereignty over Western Sahara को रिकॉग्नाइज किया है, जब डोनाल्ड ट्रंप यूएसए के प्रेसिडेंट थे। तो दोस्तों ये सारी डेवलपमेंट्स ऑब्वियसली अल्जीरिया को अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि अल्जीरिया काफी सालों से Polisario front का एक कमिटेड सपोर्टर है। उन्होंने सहरावी अरब डेमोक्रेटिक रिपब्लिक को 1976 में रिकॉग्नाइज भी किया था और करीब 1.7 लाख सहरावी रेफ्यूजीज अभी भी अल्जीरिया टिंडोफ प्रोविंस में रेफ्यूजी कैंप्स में रह रहे दोस्तों। तो दोस्तों फाइनली स्पेन और अल्जीरिया के बीच में जो प्रॉब्लम्स चल रहा है उसे सबसे ज्यादा नुकसान तो स्पेन को होगा, क्योंकि अल्जीरिया स्पेन का primary supplier of natural gas है। पर देखिए स्पेन और अल्जीरिया के बीच में already long term contracts sign किया हुआ है नेचुरल गैस सप्लाई को लेकर, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। पर अल्जीरियन अथॉरिटीज ने स्पेन अथॉरिटीज को यह क्लियरली बोला है, हम जो नेचुरल गैस आपको सप्लाई कर रहे हैं वो आप तीसरा कोई कंट्री को रीडायरेक्ट नहीं करना है। इस तरह अगर आप करेंगे तो कॉन्ट्रैक्ट को हम कैंसिल करेंगे करके। बेसिकली इधर मोरक्को की बात किया जा रहा है। स्पेन मोरक्को को अगर गैस सप्लाई करेंगे तो अल्जीरिया स्पेन और अल्जीरिया के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हुआ है वो भी लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट, इसे कैंसिल करेंगे, ऐसे थ्रेटन किया है। एंड अल्जीरिया पूरा जो foreign trade of goods and services है वो भी सस्पेंड करने के बारे में डिसाइड किया है। तो स्पेन एंड अल्जीरिया के बीच में जितने भी ट्रेड हो रहा था वो भी बंद हो जाएगा, तो इससे स्पेन में इन्फ्लेशन भी हो सकता है। तो अब देखते हैं चीजें कैसे सोल्व हो जाता है। तो दोस्तों that's the end of it. I hope आपको पूरा इशू अच्छी तरह समझ में आया होगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा, पूरा इशू अच्छी तरह समझ में आया या नहीं। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.